पूरा देश किसान आंदोलन की तस्वीरें देख रहा है। कृषि बिल को वापस लेने की मांग को लेकर किसान गुस्से में हैं। हरियाणा, पंजाब, राजस्थान और यूपी के हजारों किसान दिल्ली पर चढ़ बैठे हैं। जय जवान जय किसान वाले देश में नौबत यहां तक आ पड़ी है कि जवान और किसान एक दूसरे के सामने खड़े हैं। कौन है ये किसान? क्यों इतने नाराज हैं? कहां से चले आए हैं? क्या करके ये मानेंगे? इन सवालों को गंभीरता से समझने की जरूरत है। पूरा मामला केंद्र सरकार के 3 कृषि कानून से जुड़ा है। इन 3 कृषि कानून को किसान विरोधी मानकर सितंबर से इसका विरोध जबरदस्त तरीके से चल रहा है। इन विरोध प्रदर्शनों में पंजाब, हरियाणा, राजस्थान और यूपी के दर्जनों किसान संगठन शामिल हैं। सभी ने मिलकर संयुक्त किसान मोर्चा बना डाला है। इसी के बैनर तले किसानों ने दिल्ली की ओर कूच किया है। पंजाब और हरियाणा के किसान अपनी मांगों को लेकर हमेशा से मुखर रहे हैं। जितना इन्हें दबाने की कोशिश हुई है, इनका प्रतिरोध उतना ही जबरदस्त रहा है। इस बात को समझने की जरूरत है कि इस किसान आंदोलन में कई राजनीतिक दलों की राजनीति भी घुसी हुई है। इसी ने बड़े किसान आंदोलन को जन्म दे दिया है। केंद्र सरकार के कृषि बिल का पंजाब और राजस्थान जैसे गैर बीजेपी राज्य विरोध कर रहे हैं, जबकि हरियाणा और उत्तर प्रदेश जैसे बीजेपी शासित राज्य बिल के समर्थन में हैं। अक्टूबर महीने में पंजाब विधानसभा ने एक स्पेशल सेशन बुलाकर केंद्र के कृषि बिल को रद्द कर दिया। सभी ने एकमत होकर कृषि बिल को पंजाब में लागू नहीं करने का एक रिजोल्यूशन पास किया। पंजाब के इस कदम के बाद हरियाणा सरकार से भी कृषि बिल के खिलाफ इसी तरह के रिजोल्यूशन पास करने की मांग उठने लगी। इसी तरह की मांग को लेकर हरियाणा के किसानों ने डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला और ऊर्जा मंत्री रणजीत चौटाला के घरों का घेराव भी किया। चौटाला की जननायक जनता पार्टी को किसानों की पार्टी माना जाता है, लेकिन कृषि बिल पर जेजेपी का रुख बीजेपी के साथ है। हरियाणा के सीएम मनोहर लाल खट्टर ने कुछ किसान संगठनों से बातचीत भी की, लेकिन कोई नतीजा नहीं निकला। जब किसानों को लगा कि हरियाणा सरकार उनकी बात नहीं मानने वाली है, तभी उन्होंने दिल्ली की ओर कूच करने का फैसला लिया ताकि केंद्र सरकार पर दबाव बनाया जा सके। यहीं से दिल्ली चलो नारा उछला और किसान एकजुट होने लगे। हरियाणा में बीजेपी और जेजेपी को छोड़कर सभी पार्टियां किसान आंदोलन का समर्थन कर रही हैं। इनके लिए किसानों के मुद्दे पर बीजेपी को घेरने का यह बेहतरीन मौका है। उसी तरह से राजस्थान और पंजाब की कांग्रेस सरकार भी किसानों के साथ खड़ी है। पंजाब की अकाली दल किसानों के मसले पर एनडीए से अलग हो चुकी है। अमरिंदर सरकार के समर्थन की वजह से किसानों ने पंजाब में हफ्तों तक रेल रोको आंदोलन चलाया। अब किसानों की धमक दिल्ली तक पहुंच चुकी है। आपको हमारी यह खबर कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। बाकी खबरों के लिए देखते रहिए TV9 digital.
अड़ी सोमवार से शुक्रवार शाम 6 बजे सिर्फ TV9 Bharatvarsh पर।